वेलकम बैक फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी लोगों का kanakclasses पर स्वागत है। बहुत दिन बाद मैं फिर से एक वीडियो बना रहा हूँ, इस बीच टाइम नहीं मिला। आज का यह वीडियो जो है हमारा, यह टॉपिक एक बहुत ही अच्छा टॉपिक है जो कि रिलेटेड है butterflies से। Know something about butterfly. हम सब अपने चारों ओर हमेशा तितलियाँ देखते हैं, butterfly देखते हैं और अलग-अलग रंग की देखते हैं। बचपन में आप सभी ने तितली उड़ी बस में चढ़ी ये कविता ज़रूर सुन रखा होगा और गाया भी होगा। आपके चाहे न गाई हो, लेकिन मैंने तो ज़रूर गाया था भाई बचपन में। तो बचपन में हम लोग सिर्फ इसे एक कविता के रूप में गाते थे, समझते थे, जानते थे। आज इस तितली के बारे में थोड़ा बहुत और हम लोग जानेंगे। तो चलिए आपको मैं बताता हूँ दोस्तों कि ये तितलियाँ जितनी मासूम हैं, एक्चुअल में सारी की सारी तितलियाँ इतनी मासूम नहीं होती हैं। कुछ तितलियाँ ऐसी भी हैं जो कि अगर तितलियों को मौका दे दिया जाए तो वो हमारा खून भी पी सकती हैं, पसीना भी पी सकती हैं और आंसू भी पी सकती हैं। आपके सामने देखिए मैंने एक स्लाइड ओपन किया है जिसमें लिखा हुआ है व्हाट डू butterfly ईट, क्या क्या खा सकती हैं वो। आप देख पा रहे होंगे blood, urine, sweat, moisture, mud, tea sap, nectar और डिकेइंग फ्लेश, पुप, ये सारी चीज़ें जो है butterflies की अलग-अलग प्रजातियां होती हैं, वो खाती हैं सभी के सभी इन चीज़ों को। और सबसे ख़ास बात ये है कि ये जो butterflies हैं ये पूरी दुनिया में पाया जाता है। इनको पूरी धरती पर अगर देखा जाए तो इनके 24,000 से भी ज़्यादा प्रकार की butterflies अर्थ पर मौजूद हैं और ये अर्थ के लगभग लगभग सारे के सारे पार्ट में पाई जाती हैं। केवल और केवल जो ये अंटार्कटिका महाद्वीप है, अंटार्कटिका, अंटार्कटिका कॉन्टिनेंट है, इस कॉन्टिनेंट को छोड़कर बाकी सभी के सभी कॉन्टिनेंट पर पाई जाती हैं ये butterflies. इसलिए भी ये बहुत इम्पोर्टेंट हैं। आप समझ सकते हैं कि इनकी 24,000 से भी ज़्यादा जो प्रजातियां हैं वो हम सब अलग-अलग देशों में अलग-अलग कलर में हमको देखने को मिलती हैं। आप सब जानते हैं कि butterflies के 4 विंग्स होते हैं और ये विंग्स ट्रांसपेरेंट भी होते हैं। कई butterflies को आपने देखा होगा जिनकी विंग्स के आस आर पार भी देखा जा सकता है। तो ये एक और ख़ास बात है इन butterflies की। आगे बढ़ते हैं और ये देखिए, ये दुनिया की सबसे बड़ी butterfly है। दुनिया की सबसे बड़ी butterfly, आपको जानकर हैरानी होगी कि ये butterfly 12 इंच लंबी है। देखिए अगर इसको नापा जाए तो 12 इंच तक इसका रेंज है। तो ये सबसे बड़ी butterfly है। जब बड़ी butterfly है तो भाई स्मॉलेस्ट butterfly भी होगी कोई ना कोई। देखिए उसके बारे में भी जान लेते हैं। सबसे छोटी butterfly है ये butterfly. आपको पता होना चाहिए इसका जो साइज है वो मात्र आधे इंच का है।
बहुत छोटी butterfly है, आधा इंच, हाफ इंच इसकी जो है लेंथ है। तो इस तरह से आपने देखा, सबसे बड़ी butterfly के बारे में भी हम लोगों ने देखा, सबसे छोटी butterfly के बारे में भी देखा। उसके बाद दोस्तों ये देखिए, ये जो butterflies हैं इनकी जो पैरों की बहुत ख़ास बात है, जो ये butterflies यानी तितलियाँ होती हैं हमेशा पत्तों पर अंडे देती हैं ये, और अंडों पर पत्तों पर अंडे देने से पहले ये अपने पैरों से पता लगा लेती हैं कि ये पत्ता अंडा देने लायक है या नहीं, सही पत्ता मैंने चुना है, सही लीव्स मैंने चुना है या नहीं, इसका पता वो अपने पैरों से लगा लेती हैं butterflies. और आप जान रहे हैं मधुमक्खियाँ जिन्हें हम हनी बी कहते हैं, वो फूलों से नेक्टर कलेक्ट करती हैं। बिल्कुल उनकी तरह butterflies भी फ्लावर से नेक्टर को चूसती हैं और उसके सहारे ही ज़िंदा रहती हैं। तो नेक्टर भी इनका एक फूड आइटम है, ठीक है, बिल्कुल हनी बी की तरह। उसके बाद ये जो हनी बीज होती हैं इनका जीवन काल बहुत लंबा नहीं होता है, केवल टू दो से चार हफ्तों का होता है। जो butterflies होती हैं, तितलियाँ, इनका जीवन चक्र मात्र दो से चार हफ्ते, टू से फोर वीक ही होता है। लेकिन कुछ ऐसी भी butterflies हैं, कुछ ऐसी भी इनकी प्रजातियाँ हैं जो लगभग नौ महीने तक जिंदा रह लेती हैं। क्या है इनका प्रक्रिया देखिए, पत्तों पर अंडे दिया तितलियों ने, अंडों से बना लार्वा जिन्हें हम कैटरपिलर भी कहते हैं, फिर प्यूपा बना और प्यूपा के बाद ये बन जाता है butterfly. इस तरह से पूरा लाइफ साइकिल है butterfly का। अंडे से स्टार्ट होता है और फिर धीरे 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 वो एक बड़ा butterfly में कन्वर्ट हो जाता है। दोस्तों उसके बाद यहाँ देखिए नेक्स्ट स्लाइड में एक और जानकारी हमें मिल रही है कि जो butterflies हैं वो अपने पैरों से चीज़ों का स्वाद चखती हैं। तितली जो है किसी भी चीज़ का स्वाद अपने पैरों से चखती है। गजब की बात है भाई, अपने पैरों से वो किसी भी चीज़ का स्वाद चख लेते हैं, है ना गजब की बात। अब आगे देखिए, आपको पता है ये जो तितलियां होती हैं इनकी आंख में सिक्स थाउजेंड लेंस होते हैं, सिक्स थाउजेंड लेंस उनकी आंखों में होती हैं और जिनकी मदद से ये अल्ट्रावायलेट रेज तक को देख सकती हैं। अब आप कहेंगे ये भैया अल्ट्रावायलेट रेज क्या होता है, तो ऐसा है कि जो सन से लाइट आती है ना, उस लाइट में कई तरह की रेज आती हैं, तो उसमें से कुछ रेज ऐसी होती हैं जिनको हम देख नहीं सकते और जो हमको दिखाई देती हैं उनको हम विजुअल लाइट कहते हैं। तो बहुत ज़्यादा मैं तो डिटेल में नहीं बताऊंगा, ये फिजिक्स का मैटर है, लेकिन इतना जानिए कि अल्ट्रावायलेट रेज को हम लोग नहीं देख सकते, हम इंसान नहीं देख सकते, लेकिन ये butterfly जिनके पास सिक्स थाउजेंड लेंस होते हैं जिनकी आंखों में, उनके पास ये क्वालिटी होती है कि वो अल्ट्रावायलेट रेज को भी देख सकते हैं।
और दोस्तों आपको पता होना चाहिए एक ऐसी भी तितली हमारे पास धरती पर है जिसका नाम ही है eight nine nine eight. Eight nine nine eight एक तितली है जिसका नाम ही है एट नाइन नाइन एट। और इसका ये नाम क्यों रखा गया आप सबको अब समझ में आ गया होगा, क्योंकि इसकी पंखों पर एक साइड एट नाइन लिखा रहता है और दूसरे साइड नाइन एट लिखा रहता है, इसीलिए इसका नाम ही रख दिया गया एट नाइन नाइन एट। ठीक है, क्योंकि एक साइड एट नाइन लिखा रहता है विंग्स पर और दूसरे साइड नाइन एट लिखा रहता है। आप इसे गूगल पर सर्च करके भी देख सकते हैं। फिर अब जानिए ये एक butterfly जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। ये भाई आम तौर पे आप देखेंगे जो तितलियां होती हैं ना butterflies, उनकी स्पीड मान लीजिए सेवनटीन फीट पर सेकेंड होती है अधिक से अधिक। भाई सेवनटीन फीट पर सेकेंड की स्पीड से उड़ती हैं ज़्यादातर butterfly. लेकिन इन्हीं butterflies की एक प्रजाति ऐसी भी है जिसका नाम स्कीपर तितली है। स्कीपर butterfly ये इतनी तेज़ उड़ती है कि घोड़े को भी पीछे छोड़ सकती है। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे ये butterfly बहुत तेज़ स्पीड से आगे बढ़ती है। उम्मीद करता हूँ कि आज के इस वीडियो में आप लोगों को बहुत नॉलेज मिला होगा, butterflies के बारे में आपका जानकारी कुछ बढ़ा होगा। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thank you.